हेलो फ्रेंड्स वेरी वल्कम बैक टो माई चैनल और आज है 15 अगस्त और 15 अगस्त की धेर सारी सुब कामना है आप सभी को आज 15 अगस्त की हम बनाने जा रहे हैं जलेबी की रेसिपी जो कि हमारी रास्टी मिठाई है तो चलिए बनाते ही से बहुत ही आसान और बहुत ही कु एक pourquoi चांवी डाला है और मैं थोड़ा सा चीनी और एड करूँ है मैंग وढ़ने में चीनी by तो म zone एक आड कर दिया है ॉब्ह stora और हानिग वरári के चीनी हो गैप दिया है और इसमें मैं एक क्रूंग scary पानी पानी में मैं एक बावल के करीब पानी इसमें डालूँगी और अब इसे हम पकाएंगे चासनी में डालने के लिए मैंने लिया है थोड़ी सी लाइची छोटी लाइची और मैंने लिया है ये फूट कलर फूट कलर की जगा आप केसर का यूज़ कर सकते हैं इसे बहुत अच्छा कलर आता है तो फ्रेंड्स आप सभी देख सकते हैं चासनी बॉयल हो रही है और मैं उसमें यड़ कर रही हूं छोटी लाइची पावडर चासनी को हमें बहुत ज्यादा नहीं पकाना है हमें इसे इतना पकाना है कि दो उल्लियों में चिपकाने पर यह हलका सा लसलसा बन जाए और मैं इसमें एट कर दियों थोड़ा सा कलर तो आपसे भी देख सकते हैं कितना अच्छा सा कलर इसमें आ गया है इसकी जग आप केसर का यूज़ कर सकते हैं हम इसे भी थोड़ी देर और पकाएंगे तो एक तरफ हमारी चासनी पक रही है दूसरी तरफ मैंने लिया है एक बावल के करीम मैदा और इस मैदे में मैं एट कर रही हूं इनू अगर आप इनू नहीं एट करना चाहते हैं तो मैदे और पानी का भूल बना कर कम से कम 10-12 घंटे पहले रख दे लेकिन हमें अगर जद्धी खाने कमबन होता है तो हम इसमें इनू एट करकर बना सकते हैं तो इनू डलने के बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी तो हमारी चासनी तयार हो चुकी है और अब चासनी को हम दूसरी तरफ रखेंगे और बनाना असरार करेंगे जलेबी तो फ्रेंड चासनी हमारी तयार हो चुकी है और अब हम बनाएंगे जलेबी का घोल तो इसमें मैंने इनू पाउडर पहले ही मिला के रखा हुआ है और अब मैं आट करनी हूँ इसमें पानी पानी थोड़ा थोड़ा सा मिलाएंगे इकठा पानी नहीं मिलाना है और यह जो कठा बनाना है तो इसका हमीसा ध्यान दें अ मत ok तो इसका एक चाह सा कूल में इसमें गुठ्लियां नहीं रहनी चाहिए तो इसे हम हां दो संबस Judas करेंगे कुछ तो यह गोल रहो है जलेबी के लिए अधेक भडाने के लिए मैं यूज करूंगी पनी है इस तरीके की पनी लिये है आप इसके जगह बाट्ल का यूज कर सकते हैं या फिट नमर की पनी का यूज कर सकते हैं मैंने एक कोने पे इसमें छोटा सा होल किया है मैंने छोटा से एक होल इसमें कट किया है यहां पन्नी पर और यह देखिए मैंने इसके अंदर घोल को भर लिया है और अब हम बनाएंगे जलेबी तो फिर जब इसे आप एक से दो बार बना लेंगे तो यह अच्छे तरीके से बनने लगता है जब फर्स बारे आप इसे बनाएंगे तो यह अच्छे से नहीं बन पाता है तो देखिए हमारी जलेबी यह फ्राई हो चुकी है और आप इसको हम डालेंगे चासनी में तो यह हलकी ब्राउन हो चुकी है तो फ्रेंज देखिए मैंने इसे एट कर दिया है चासनी में थोड़ी देर के लिए इससे हम इसे इसमें टूबो कर रखेंगे और इसके बाद हम इसे निकाल देंगे यह देखिए मैंने दूसरी बार डाला है इसे भी हम पकाएंगे जलेबियों को बनाते समय गैस का फ्लेम हाई रखना चाहिए तो फ्रेंज देखिए हमारी जलेबियां यह भी बनकर तयार हो गई है और इसे हम डालेंगे चासनी में आज है पंदर अगस तो इसे जरूर बनाकर खाईएगा और बताईएगा कि कैसी बनी है तो फ्रेंड्स देखिए हमारी जलेबिया बनकर तयार है बहुत ही कुर्कुरी टेस्टी जलेबिया तो मेरे वीडियो अगर आपको अच्छे लगते हैं तो लाइक और सिस्क्राइब जरूर करिएगा कमेंड करिएगा और देखिए यह कितने अच्छी बनकर तयार हुई है तो आप घर पर इसे बनाकर आसानी सिखा सकते हैं गुड़ बाइए